हेलो my dear students, मेरा नाम है जीडी पांडे और आप देख रहे हैं target with Alok online institute. प्यारे साथियों, जैसे ही डीआरडीओ में वैकेंसी अनाउंस हुई है, मेरे पास मैसेजेस और कॉल की भरमार हो गई है। सुबह शाम मैसेजेस आ रहे हैं, विशेष रूप से उन छात्रों के जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं। मुझे लगता है कि बहुत दिनों बाद या यूँ कहूँ तो सालों बाद ऐसी वैकेंसी आई है जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी की तरह है। इसीलिए ये पीछे आप देख रहे होंगे, इसमें थंबनेल में लिखा हुआ है बंपर वैकेंसी। जी हाँ, ये बंपर शब्द का जो इस्तेमाल किया गया है, bumper vacancy for mechanical students, ये सच्चाई है। अगर हम पिछले सालों में देखें तो मैकेनिकल की वैकेंसी कहीं 20, कहीं 30, कहीं 40, कहीं 50, कहीं 60, 70, 100, 150 वैकेंसी आती रही है। डीआरडीओ जैसे संस्थान में जिसमें नौकरी करना किसी भी व्यक्ति का, किसी भी छात्र का सपना होता है, उस संस्थान में 294 वैकेंसीज, लगभग 300 वैकेंसीज आ गई हैं और इसका फॉर्म 3 सितंबर से भरा जाना है। आज मेरी बात हो रही थी मेरे एक पुराने स्टूडेंट से, सुशील कुमार से, जो डीआरडीओ में ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं। उन्होंने मुझे बताया कि सर जब मैं सिलेक्ट हुआ था, आई थिंक 2018 या 19 की जो वैकेंसी थी, उन्होंने बताया कि सर जब मैं सिलेक्ट हुआ था तब उस समय पर लगभग सौ सवा सौ वैकेंसी थी, इवन 100 के आसपास वैकेंसी थी। तो आप समझिए कि जो पिछली वैकेंसी थी वो सौ सवा सौ वैकेंसी थी और अब अगर आपके पास 294 या 300 के आसपास वैकेंसी है तो 3 गुना अधिक वैकेंसीज अनाउंस हुई हैं। जब एक सामान्य स्टूडेंट एक सामान्य मध्यम, निम्न मध्यम वर्गीय परिवार से निकल करके सामान्य शिक्षा लेकर के एक कॉलेज से डिप्लोमा करके सौ सवा सौ वैकेंसी में अपना सिलेक्शन इंश्योर कर सकता है, तो अभी तो 3 गुना अधिक वैकेंसीज हैं, तो आपके सफल होने, सिलेक्ट होने के चांसेस भी 3 गुना बढ़ जाते हैं। ये जो बंपर वैकेंसीज आपके लिए आई हैं, विशेष रूप से Mechanical Students के लिए आई हैं, उन्हें आप हर हालत में भुनाइएगा, ये आपसे मिस ना होने पाए, क्योंकि अगर ये आपसे मिस होता है तो फिर आपको फिर नई वैकेंसी का इंतजार करना पड़ेगा। और एक बात मैं विशेष रूप से सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि अगर आप ये सोचते हैं कि जब वैकेंसी अनाउंस होगी, जब चीजें अनाउंस होंगी तब मैं प्रिपरेशन करूंगा, तो फिर दिक्कत की बात है। आपको प्रिपेयर पहले से करके रखना है चीजें। अब जैसे डीआरडीओ में वैकेंसी अनाउंस हुई है, अब डीआरडीओ की वैकेंसी में 3 सितंबर से फॉर्म भरे जाने हैं, 23 सितंबर तक फॉर्म भरा जाएगा। 3 सितंबर से 23 सितंबर तक फॉर्म भरने के बाद इसका पहला एग्जाम होगा जिसे हम सीबीटी एग्जाम कहते हैं, सीबीटी 1, जो कि एक तरह का स्क्रीनिंग टेस्ट है। तो जब इसका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, उस स्क्रीनिंग टेस्ट में जो बच्चे पास होंगे उनको सीबीटी 2 के लिए बुलाया जाएगा। पिछली बार वन इस टू टेन का रेशियो था, इस बार वन इस टू एट का रेशियो है।
तो स्क्रीनिंग टेस्ट जब आप निकाल लोगे, जो कि नॉन टेक का टेस्ट है, तो एक अगर हम मान के चलें कि ढाई तीन महीने बाद अगर एग्जाम होता है तो दिसंबर जनवरी में इसका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, फिर उसका रिजल्ट आएगा, उसका रिजल्ट आने के बाद फिर आपका सीबीटी टू होगा, जो मेन एग्जाम होगा टेक्निकल वाला, उसमें भी ढाई तीन महीने का समय लगेगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये सिक्स मंथ का जो टाइम लग रहा है, जो छह महीने आपके लग रहे हैं, इन छह सात महीने को बर्बाद नहीं होने देना है। ऐसा नहीं करना है कि जब हम सीबीटी वन निकाल लेंगे तब हम सीबीटी टू की प्रिपरेशन करेंगे, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि सीबीटी वन आप निकालने के चांसेस ज्यादा हैं। सीबीटी वन में वन इज टू एट का रेशियो है, आठ गुना अधिक लोगों को क्वालिफाई करना है उनको। तो सीबीटी वन निकालना आसान है, लेकिन प्रॉब्लम कहां फंसेगी सीबीटी टू में, जब आप टेक्निकल की तैयारी कर रहे होंगे, क्योंकि टेक्निकल का सिलेबस बहुत बड़ा है और डीआरडीओ की जो परीक्षा होती है उसमें जो पेपर आता है वो इतना आसान नहीं आता है। थोड़ा सा पेपर का लेवल अच्छा होता है, थोड़ा सा गेट जैसा होता है, थोड़े से ईएस के टफ वाले क्वेश्चन आते हैं, मतलब एकदम रटने वाले क्वेश्चन नहीं आते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन आप तभी लगा पाओगे जब आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी रहेगी, और कंसेप्चुअल क्लैरिटी को करने में समय लगता है, टाइम लगता है, वो एक घंटे में नहीं हो जाए या एक दिन में नहीं हो जाएगा। तो मेरा आपसे यही कहना है कि अगर मोटी मोटा मान के चलिए तो लगभग सात से आठ महीने लगेंगे, छह सात आठ महीने लगेंगे इस एग्जाम को होने में। लेकिन ऐसा मत करिएगा कि जब एग्जाम दो महीने बचा हो या सीबीटी वन आपका निकल जाए फिर आप कोचिंग इंस्टीट्यूट ढूंढने लगो, कंटेंट ढूंढने लगो कि किसी तरह से हमें मैटर मिल जाए और हम सीबीटी टू क्वालिफाई कर लें, ऐसा नहीं होने वाला है। इस एग्जाम का सीबीटी टू वही क्वालिफाई करेगा जिसकी प्रिपरेशन सीबीटी वन और सीबीटी टू की पैरेलल में रहेगी। सीबीटी वन देते हुए भी वो सीबीटी टू के प्रिपेयर कर रहा है, तभी वो सीबीटी टू क्वालिफाई करने की स्थिति में रहेगा। चूंकि टेक्निकल पेपर टफ होता है, टेक्निकल सिलेबस लेंदी है और नॉन टेक का सिलेबस इतना लेंदी नहीं है, और ये स्क्रीनिंग टेस्ट है, ये क्वालिफाइंग टेस्ट है आपका। तो मैकेनिकल के छात्रों, खुशखबरी तो बहुत बड़ी है, लेकिन ये खुशखबरी वास्तव में तब फलीभूत होगी, तब इसका प्रतिफल आपको मिलेगा जबकि आप इसे भुना पाएं, जब इस वैकेंसी को आप नौकरी में कन्वर्ट कर लें। और वैकेंसी को नौकरी में कन्वर्ट करने के लिए जो भी सहायता target with Alok online institute की तरफ से, TargetOn Engineers की तरफ से, मैं और मेरी पूरी टीम की तरफ से कर सकते हैं, वो सारी चीजें करने के लिए प्रतिबद्ध एवं समर्पित हैं। प्यारे साथियों, हमारा एक चैनल है TargetOn Engineers, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। वहां जाइए, उस लिंक पे क्लिक करिए, वो लिंक सीधे आपको ले जाएगा TargetOn Engineers के चैनल पे। उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए, जिससे कि आपके पास सारी नोटिफिकेशन और सारी गतिविधियां पहुंचना प्रारंभ हो जाएं। प्यारे बच्चों, अगर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं और आप इस बंपर वैकेंसी को टारगेट कर रहे हैं तो मैं जीडी पांडे अपनी पूरी टीम के साथ आपको आश्वस्त करता हूं कि TargetOn Engineers पे हम एक स्पेशल प्लानिंग के साथ, शेड्यूल के साथ क्लासेस प्रारंभ करेंगे। यूट्यूब पे बहुत कुछ आपको मिलेगा जो इस एग्जाम को, डीआरडीओ 2022 वाले एग्जाम को क्रैक करने में आपकी सहायता प्रदान करेगा। आपको एक टेलीग्राम चैनल भी मिलेगा, उस टेलीग्राम चैनल को आप वहां पे उस लिंक पे क्लिक कर लीजिए, उससे भी जुड़ जाइए, वहां पे पीडीएफ नोट्स इत्यादि भी आपको वहां प्राप्त होगा। तो मैकेनिकल के लिए नो डाउट बंपर वैकेंसी है, लेकिन इस बंपर वैकेंसी का माने, इसका अर्थ तभी रह जाता है जब आप इस बंपर वैकेंसी को भुना लेते हैं। तो एक विशेष सूचना लेकर के मैं आपके सामने उपस्थित हुआ कि कितनी वैकेंसीज आपके लिए हैं। 294 is a big number, 294 is a big number, बहुत बड़ा प्रतिष्ठान है, बहुत बड़ा प्रतिष्ठित संस्थान है डीआरडीओ। यहां अगर 300 वैकेंसी आ रही है, मैं आपको बता रहा हूं 100 वैकेंसी में बच्चे मेरे यहां से, मेरे ही पढ़ाई बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। अगर 100 वैकेंसी में मेरा पढ़ाया बच्चा सेलेक्ट हो सकता है तो 300 वैकेंसी में सेलेक्ट होने के चांसेस, सफल होने के चांसेस 3 गुना ज्यादा हैं। तो इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, तो पूरा प्रयास करिए उसको भुनाने के लिए। ये वैकेंसी हाथ से जाने न पाए मैकेनिकल वालों, इसका विशेष ध्यान रखो। और इस वैकेंसी के लिए हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, इसके लिए बताइए हमें। हमने अपने प्लान्स कर रखे हैं जो मैं बहुत जल्द रिवील करूंगा, यहां भी आपको दिखूंगा। इसके साथ साथ जो TargetOn Engineers का चैनल है, डेडिकेटेड चैनल है, वहां पे पूरे दिन एक्टिविटी हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं लाइव क्लासेस के माध्यम से, थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट, कंसेप्चुअल क्लासेस और आपको पीवाईक्यूज, क्वेश्चंस सब कुछ कराए जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। ये विशेष सूचना लेकर मैं आपके लिए आया था कि मैकेनिकल के छात्रों के पास बंपर वैकेंसी का मौका है और ये मौका हाथ से जाना नहीं चाहिए। मैं आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं कि आप स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, मेहनत करते रहिए और अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए लगातार कठिन परिश्रम करते रहिए। आपको मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। Thank you so much.